प्रश्न, अयोध्या भारत के किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शन है A Bihar, B Gujarat, C Uttar Pradesh, D Madhya Pradesh. आपका सही जवाब है सी उत्तर प्रदेश।
प्रश्न, Ram mandir के निर्माण में किन पत्थरों का प्रमुखता से उपयोग किया गया है? आपके ऑप्शन है अ Makrana Rajasthan, B Kollur Tamil Nadu, C Lal granite Andhra Pradesh, D Shahbazpur Madhya Pradesh. आपका सही जवाब है अ मकराना राजस्थान। प्रश्न, Ram mandir के लिए कानूनी संघर्ष की अवधि क्या थी? आपके ऑप्शन है ए 114 वर्ष, बी 97 वर्ष, सी 102 वर्ष, डी 134 वर्ष। आपका सही जवाब है डी 134 वर्ष। प्रश्न, अयोध्या के हवाई अड्डे का नाम क्या है? आपके ऑप्शन है अ राघव हवाई अड्डा, बी महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, सी अयोध्या अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, डी दशरथ हवाई अड्डा। आपका सही जवाब है बी महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। प्रश्न, अयोध्या में हवाई अड्डे का उद्घाटन कब हुआ? आपके ऑप्शन है ए तीस दिसंबर 2023, बी 22 जनवरी 2024, सी 14 जनवरी 2024, डी 25 दिसंबर 2023। आपका सही जवाब है ए तीस दिसंबर 2023। प्रश्न, Ram mandir परिसर में कितनी एकड़ जमीन शामिल है? आपके ऑप्शन है ए फाइव एकड़, बी टेन एकड़, सी फिफ्टी फाइव एकड़, डी सत्तर एकड़। आपका सही जवाब है डी सेवेंटी एकड़। प्रश्न, Ram mandir की नींव में इस्तेमाल हुए काले पत्थर शालिग्राम शिला का क्या महत्व है? आपके ऑप्शन है अ भगवान राम के पदचिन्ह का प्रतिनिधित्व करता है, बी एक पवित्र तीर्थ स्थल माना जाता है, सी भगवान विष्णु का प्रतीक, डी माना जाता है कि यह एक उल्कापिंड है। आपका सही जवाब है सी भगवान विष्णु का प्रतीक। प्रश्न, अयोध्या शहर किस नदी के किनारे बसा है? आपके ऑप्शन है A Yamuna, B Ganga, C Saryu, D Kaveri.
आपका सही जवाब है सी सरयू। प्रश्न, साल उन्नीस सौ बानवे में विवादित बाबरी मस्जिद विध्वंस के समय देश के प्रधानमंत्री कौन थे? आपके ऑप्शन है A Vishwanath Pratap Singh, B H D Deve Gowda, C P V Narasimha Rao, D Manmohan Singh. आपका सही जवाब है सी पी वी नरसिम्हा राव। प्रश्न, साल उन्नीस सौ बानवे में विवादित बाबरी मस्जिद विध्वंस के समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? आपके ऑप्शन है A Kalyan Singh, B Rajnath Singh, C Mulayam Singh Yadav, D Yogi Adityanath. आपका सही जवाब है अ कल्याण सिंह।